आपका स्वागत है आज हम आपके लिए नारियल चट्नी बनाने जा रहे हैं इसके लिए लिए हमने हरा नारियल यह भुने हुए चने और यह कच्छी मूफली तो चलिए स्टार्ट रहते हैं हमने गैस ओन करती है कि हमारी गरम हो जाए तो अब हमने इसमें डाला तेल तेल को गरम होने देते हैं तो फ्रेंट तेल हमारा गरम हो गया है अब हम अपनी मूफली रोश्ट कर लेते हैं कर दो दो जाए तो देखिए यह हम जब तक इसे गूनेंगे जब तक इसका खच्छा पर ना निकल जाए तो देखिए यह हमारी मूफली के दो टुकड़े होने लगे हैं यह देखिए चटकने लगी है इसका मतलब है इसका कच्छा पर निकल गया यह देखिए अवं अवं डालते हैं चार चार से पांच हरी मिर्च आप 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 जालते हैं कटा हुआ अद्रक आप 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 यह दालते हैं बुना हुआ चना अगर आपको चना बुना हुआ ना मिले तो चने की डाल भी आप ले सकते हैं इससे बहुत है तो दीना से बहुत ही अच्छी खुजबू आएगी और हमारी चट्नी बहुत जिन सकती की रहेगी इसलिए हम डालते हैं तो दीना देखिए इससे अच्छी खुजबू भी आएगी और ज्यादत टाइम तक चलेगी लिए सासी हमने डाला कटा हुआ नारियल हरा नारियल कटा हुआ इसे ज्यादा नहीं बूनेंगे हम थोड़ा ही रोष्ट करेंगे तो बस यह हमारा तैयार हो गया है और अब हम इसको ठंडा होने देते हैं फिर हम इसको पीसेगे चलिए फ्रेंड हम इसको इसको इस्टार्ट करतें हम ने जार लिये मीकसिते जार हम इसमें डाल देते हैं हम दो चम्मच पानी डाल एकिए पीसेगे हमने डाला इसमें स्वादंसार्म नमक और हम इसमें दो चम्मच पानी डालके पीसेंगे चलिए तो देखिए फ्रेंट हमारी चटनी तयार है नाहरे नारियल की और इसे ज्यादा समझ तक टिकाने के लिए हम इसमें डालेंगे बिनेगर यानि की छिरका सपेज छिरका इसे हम इस्टोर कर सकते हैं इसे हम ज्यादा समय तक चला सकते हैं हरे नारियल की चटनी बहुत ही स्वादिश्ट होती है तो चलिए आप इसमें हम तड़का लगाएंगे तो फ्रेंड हम इसमें तड़का लगाते हैं तो हमने गैस ओन कर दिया है घडाई में तेल डाल दिया है और हम इसको गरम होने देते हैं इसमें हम डालेंगे हीन थोड़ी सी सरसों थोड़ी राई डाल दिया हमने इसको चटकने देते हैं तो चाहिए राई डालेंगे तो कड़ी पत्सा प्साइंगे कडी पत्सार्ट मूरथी दाल दाल और उन्हें डाल दिये लाल मिर्ट सुखी तो चलिए ब्रेंड सड़का हमारा तयार है तो यह लेजे तो देखिए ब्रेंड नारियल चटनी हमारी तयार है आप इसको इस्टोर करके रख सकते हैं तो देखिए ब्रेंड नारियल चटनी हमारी तयार है अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर केजिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अबस कीजिए और बैल आइकन अबस दबाईए इससे कि आपको जो भी हम इसमें वीडियो डालें वो आपके पास सबसे पहले पोचे धन्यवाद